NCRT रसायन विज्ञान का फोर्थ चैप्टर स्टार्ट करने वाले हैं जिसका नाम है रासायनिक बलगति की देखे बच्चो रासायनिक बलगति की है क्या यह कहा जाता है कि रासायनिक बलगति की रसायन विज्ञान की वह शाका है जिसके अंदर किसी अभीक्रिया के वेग त कहने मतलब कि रासाइनिक अभिक्रिया होगी यह नहीं होगी उसकी संभावित से पता है जब ज कोई अभिक्रिया की सीमा तक होगी भिक्यानिक सामय से। पूर्ण जानकारी प्राप्त करने के लिए या पूर्ण रोप से किसी अभीक्रिया को पढ़ने के लिए हमें उस अभीक्रिया का वेग भी पता होना क्या है जरूरी है कहने का मतलब है हमें ये पता होना जरूरी है कि अभीक्रिया किस वेग से हो रही है अभीक्रिया के वेग करते हैं अद्धियन करते हैं तो देख्यीट क्या के वेग को प्रभावित करने वाले कारक तथा अभी कई की क्रियाविधी का अध्यान किया जाता है अभी मैंने आपको बताया किस के का अगे दीण करेंगे अभी क्रिया करने वाले का अभी क्रिया की किर्यावीदी का अगे धिकिए उस्थिर्ताप एवम बार आप अभी क्रिया होती है जिसके लिए मुक्त उर्जा प्रिवर्तन धिनात्मक होता है कहने का Despite बिटल जी लैस देन जीरो एर्फ देखिये उश्मा गति की ये बताती है की वही अभ्य करियास संबव है जिसके लिए डै Rinagy कामान क्या हो चीरो से कम हो है कैसे अस बहुआ गूसने बहुत बहुत जिसके लिए डैल जी क्या और रिनात्मक हो यानि नेगेटिव हो, क्लियर है, आगे देखिए, अभी क्रिया किस सीमा तक होगी, इसे रासाइनिक सामे के द्वारा निर्धारित किया जाता है, देखें कोई भी अभी क्रिया किस सीमा तक होगी, इसका निर्धारन किसे किया जाता है, रासाइनिक सामे से किया जाता है, एवम उसको निर्धारित करने वाले कारकों को जानना बहुत ही क्या है? महत्व पूर्ण है देखे बच्यों, अगर हमें किसी भी अभीकरिया की पूर्ण जानकारी लेनी है तो हमें ये तो पता होना जरूरी है कि अभीकरिया की होने की संभावना है या नहीं है साथ के साथ हमें यह बी पता होना जरूरी है कि अभी क्लिए के वेग क्या है किस तरीके से अभी क्लिया के वेग को परिवर्तित किया जा सकता है और यहाँ पर कौन- stabilize आयसे कारक है जो कि हमारे अभी क्लिए के वेग को प्रभावित करते हैं धीक आगे देखो रासाइनिक बलगतिकी में हम इन सब का क्या करते हैं अध्यन करते हैं देखिए रासाइनिक बलगतिकी का अध्यन ना केवल रासाइनिक अभीक्रिया के वेग को निर्धारित करने में मदद करता है अपीतु उन इस्तितियों का भी वड़नन करता है जिससे अभीक्रिया के वेग में परीवर्तन लाया जा सकता है ठीक है आगे देखिए उश्मा गती की केवल अभीक्रिया की संभावेता बताती है जबकि रासाइनिक बल गती की हमें अभीक्रिया की क्या बताती है गती के बारे में बताती है देखे बच्चो जो रासाइनिक बल गती की है वो हमें अभीक्रिया की गती के बारे में बताती है कि अभीक्रिया तीवर गती से हो रही है या मंद गती से हो रही है कुछ अभीक्रिया तीवर गती से होती है कुछ मंद गती से होती है और इसके बारे में रासायनिक बल गती की से हमें क्या मिलती है जानकारी मिलती है देखे बच्चो जो अभीक्रिया होती है अभीक्रियाओं का वेग अलग अलग होता है कहने का मतलब है कुछ अभीक्रिया ब इस तरीके से किस अभी क्रिया का वेग क्या है इसके बारे में जो हमें जानकारी मिलती है वो किसे मिलती है रसाइनिक बल गती की से क्लियर है अब देखिए इसके बारे में मैं आपको को समझाना चाहती हूं उश्मा गती की तथे ये कहते हैं कि जो हीरा है वो धीरे-धीरे ग जो नहीं कर पाते हम आप जर्व नहीं कर पाते हैं और हम यह सोचते हैं कि वह सदेव किया है हीर्द 후 अबिसक्ता नहीं तो यह हमें कैसे पता लगता है तीव्र है यह अतीमंद गते से हो रही है यह हमें पता लगता है रासाइनिक बल्गतीकी के अध्यान से जिसेया बच्चों हमें रासाइनिक बलकतिकी का अध्यान करना क्या है आवश्चक है किलियर एंड़ाइ अभी बार समझ में अब हम पढ़ लेते हैं अभीकरिया के वेग के बारे में देखे बच्चों अभीकरिया का वेग यानि रेट ओफ रियक्शन देखे बच्चों यह कहा जाता कि इकाई समय में किसी भी अभीक्रिया में अभीकारक और उत्पाद की सांद्रता में होने वाले परिवर्तन को ही अभीक्रिया का क्या कहते हैं कहने का मदलब है जब कोई अभीक्रिया चलती है तो दिरे-दिरे क्या होता है अभीकारक की सांद्रता तो कम होती जाती है और उत होता जाता है कहने का मदलब है कि अगर हम किसी भी अभी क्रिया के समय और वेग के बीच में ग्राफ खीचेंगे तो देखिए बच्चों हमें इस तरीके से ग्राफ प्राप्त होता है कहने का मदलब है कि समय के साथ में अभी क्रिया का वेग क्या होता जाता है कम होता जाता है क्यों होता है अब ये आईसा देखे समझने की कोशिश कीजिये शुरुवात में अबीकारक है उनकी सांधरता क्या होता है चाहीं जादा होता है दीरे समय के साथ अभिक्रिया को की सांधरता कम होती जाती है अब होता auditorat इस से ये निकल के आता है कि किसी भी रासाइनिक अभीक्रिया के दोरान जो अभीक्रिया का जो वेग है वो इस्थिर नहीं होता है तो एक बार हम पढ़ लेते हैं अभिक्रिया के वेग के बारे में देखे बच्चो इकाई समय में किसी अभीकारक या उत्पाद की सांद्रता में जो परीवर्टन होता है उसे अभिक्रिया का वेग कहते हैं क्लियर है आगे देखो अभी क्रिया के वेग को किसी अभीकारक की सांद्रता में कमी अथ्वा उत्पाद की सांद्रता में व्रद्धी के रूप में क्या कर सकते हैं व्यक्त कर सकते हैं या उत्पाद की सांद्रता में व्रद्धी के रूप में व्यक्त कर सकते हैं अभी क्रिया का वेग सांधरता के समानुपाती होता है आगे देखिए माल लेते हैं कोई अभीकारक आर उत्पाद पी में बदल रहे हैं यह कोई अभीकारक है आर यानि रियक्टेंट है पी में बदल रहा है यानि प्रोडक्ट में बदल रहा है यहार अभीकारक पी उत्पाद में बदल रहा है क्लियर है अब हम समय टीवन पर बात करते हैं तो जब समय टीवन है तो आर की सांदरता क्या हो गई और पी की सांदरत का P1 ठीक है यह P1 हो गई अगर हम समय T2 पर बात करें तो R की सांदरता हो गई R2 यानि अभी कारक की सांदरता R2 और उत्पात की सांदरता क्या हो गई P2 अब देखिए डेल T यानि समय में परिवर्तन जो है वो क्या हो जाएगा डेल T R बराबर हो जाएगा R2-R1 ठीक है ऐसी डेल P निकालना है तो P2-P1 हो जाएगा आई बार समझ में यहां तक डेल R हो जाएगा R2-R1 डेल P हो जाएगा P2-P1 आगे देखिए R में हास होने की दर हास का मतलब है R में कमी होने की दर क्या है तो देखिए क्या हो जाएगा R की सांधता में कमी और भाग दे देंगे किसका समय का अरे अगर हम R में हास होने की दर की बात करें आर का मदलब है यहाँ पर अभीकारक वह हम लोगों को पता है आर यानि अभीकारक यानि अभीकारक में हास होने की दर क्या होगा तो आर की सांधता में कमी बटा समय यानि अभीकारक की सांधता में कमी बटा समय तो इसे हम कैसे लिख सकते हैं मैं लिख सकती हूँ माइनस डै होने की दर की बात करें तो हम क्या लिख सकते हैं पी की सांधुता में व्रद्धी और इसमें भाग दे देंगे समय का कहने का मतलब है उत्पाद की सांधुता में व्रद्धी और भाग दे दो यहां समय का ठीक है तो देखें क्या हो जाएगा प्लस डैल पी अपॉन डैल टी ह क्लियर है तो देखे यह तो हमने बात की आर में हास होने की दर हास यानि कमी यानि आर में कमी होने की दर है यह पी में व्रद्धी होने की दर है अब देखे बच्चों यहां पर यह जो माइनस और यह जो प्लस का चिन है यह हमें क्या दर्शाता है यह हमें सांदृता में कमी वरद्धी को दर्शाता है तो देखे बच्चो यहां लिनात्मक तता धनात्मक चिन सांद्रता में कमी तता वरद्धी को दर्शाते हैं क्लियर है यहां पे लिनात्मक और धनात्मक का चिन है यह क्या दर्शा रहे हैं यहां पे सांद्रता में कमी को यह सांद्रता में की मैंने आपको बताया है अभी हमने कि ढ़ात कि है किमी कार को कि सांदृता में कंई घाती चाती है और उत्वाद की पर हम लोगों ने ले लिया सांद्रता जैसे जैसे समय बीचता है अभी कारकों की सांद्रता में क्या आ कमी आ रही यानि हमें ये ग्राफ प्राप्त होगा रपक्षा करे मैं तक से बिना के संभस सकते हैं मालिजम अभी कारpowered को कि बात करें और अभी कारकों के लिए हम समय और सांधरता के बीच में ग्राफ खीचे लिए तो नहीं यहीं ग्राफ का मिलेगा इस तपाद के लिए अपाद के लिए अबिकार को के लिए इस तरीके से ग्राफ आएगा और अपाद के लिए इस तरीके से ग्राफ आएगा और इन दोनों को combining करके यह graph बनाया है हमने यानि अभिकार कों की सांधदा में कमी उत्पादों की सांध्दता में ब्रगती आई समझ में graph समझ में आया आगे देखिए अब हम बात करेंगे ओसद Prinzip के है इसके बारे में हम लोग पढ़ेंगे ध्यान दीजेगा किसी रासाइनिक अभी क्रिया में एक निश्चित समय में क्रियाकार को या उत्पाद की सांद्रता में हुए परिवर्तन में समय का भाग देने पर उस अभी क्रिया का क्या निकल के आता है और सद्वेग ग्यात किया जाता है वापस देखिए निश्चित समय में अभी कार को या उत्पादों की सांद्रता में हुए परिवर्तन में समय का भाग देने पर हम क्या निकाल सकते हैं उस अभी क्रिया का और सद्वेग आगे देखें आते हैं और सद्वेग का सामानिय सुत्र निम्न होता है देख सकते हैं अगर हम उत्पादो के रैफरेंस में बात करें तो असे भी लिख सकते हैं कि उत्पाद की सांध्रता में परिवरतन इसमें भाग देंगे परिवरतन में लगा लिजी वहीं यह भी हमारा उसद वेग का क्या हो गया फॉर्मुला हो गया देखिए यह भी और यह आफ़ी आफ़ी तो हम क्या लिख सकते हैं हम लिख सकते हैं आर अवरेश देखिए बच्चों वह को ऐसे दिखाते है व्यार और यह व्य यानि ओसत्वेक एव्रेज तो आर एवय यानि सद्वेक बराबर हो जाएंगा प्लस माइनस डैल सी अपोन डैल T अब यह डैल सक्यां किया वता रहा है सांदरता में में परिवर्तन को और डेल्टी बता रहा है समय में परिवर्तन को सब्सक्राइब किस Jury कर सकते हैं धी प्रका वे टाद कर सकते हैं अगर हम समय और अभикार को की सांधता के बीच में ग्राफ कीचे तो आप लोगों को हम लोगों ने लिया है अभीकार को की सांद्रता को जब समय जीरो है जब टी क्या है जीरो जब टी बराबर जीरो है तो सांद्रता क्या है आर जीरो और इसको हम कह सकते हैं कि यह क्या है प्रारंबिक सांद्रता को प्रदर्शित कर रहा है किसको प्रदर्शित कर रहा है यह प सांदता के बारे में है बड़े बुलotta के बारे में बढ़ की तो समझ गाइब्रेट कि और अनी जानी जो ग्राफ लिए पर बात करें तो तो समय T1 पर देखे अभिकारकों की सांदता क्या है R1 है और हम समय T2 की बात करें तो अभिकारकों की सांदता क्या है R2 है यानि T1 पर सांदता R1 है T2 टाइम पर सांदता R2 है ठीके तो डेल R क्या हो जाएगा सांदता में जो परिवर्तन है वो क्या हो जाएगा तो डेल R हो हो जाएगा R2-R1 क्या हो जाएगा R2-R1 इस तरीके से समय के अंतर की बात करें तो समय का परिवर्तन है वो इन दोनों का अंतर हो जाएगा यानि डेल T हो जाएगा T2-T1 हो जाएगा ना अरे वापस देखिए बच्चो डेल R हो जाएगा हमारा R2-R1 हो जाएगा ना देखिए और अगर हम समय की बात करें तो डेल T बराबर हो जाएगा T2-T1 तो लीजे हम ओसद वेग निकाल लेंगे लीजे बई क्या हो जाएगा R एवरेज बराबर माइनस डेल R अपोन डेल T ठीके यह माइनस आ गया और यह हमने ब्रैकिट में ले लिया R2-R1 और भाग दे दिया T2-T1 का लीजे बई यह हमारा फॉर्मुला निकल क्या गया और हमने यह ओसद वेग किस से ग्याद किया जब हम लोगों ने समय और अभी का को कि सांदता के बीच में क्या खीचा ग्राफ कि जयंए इसी तरीके से देखिए जब हम समय और उत्पाद की सांदता के बीच में ग्राफ कुछेंगी तो से भी महँआध कर सकते हैं देखे बच्छों ध्यान दीजेगा लीजे भई हम लोगों समय और उत्पादों की सांदता के बीच में graph खीचा हमारा ये graph आएगा आएगा इस तरीके से हम लोग पढ़के आएं क्योंकि क्या होता है उत्पादों की सांद्रता बढ़ती है अब हम समय T1 के बात करें तो समय T1 पर उत्पाद की सांद्रता P1 है वे T1 पर सांद्रता क्या है उत्पाद की P1 समय T2 पर सांदता क्या है P2 ठीक है तो यह जो परिवर्तन है उत्पात की सांदता में परिवर्तन है डेल P डेल P किसके बराबर हो जाएगा P2 माइनस P1 के हो जाएगा और देखिए समय में परिवर्तन डेल T किसके बराबर हो जाएगा डेल T बराबर हो जाएगा T2-T1 के और अब हम औस अब निकाल लेंगे देखिए तो हमारा ओसद वेग किसके बराबर होगा डेल P अपॉन डेल T के लिजे भई इसको हम क्या लिख सकते हैं P2-P1 और भाग दे दिया हमने T2-T1 का क्लियर है आई बात समझ में तो देखिए हम लोग इस तरीके से ग्राफ खीच कर औसद वेग ज्याद कर सकते हैं आगे देखिए अब बात करेंगे ताच्छनिक वेग की ताच्छनिक वेग क्या होता है किसी शन पर अभी क्रिया का वेग क्या है उससे हम लोग ताच्छनिक व वास्त्विक वेग होता है ध्यान दीजेगा बच्चों अगर किसी निशित शंपर वास्त्विक वेग की बात की जाए तो उसे हम क्या बोलते हैं ताथ्षनिक वेग बोलते हैं या हम यह भी कह सकते हैं कि जो ताथ्षनिक वेग होता है वो किसी शंपर वास्त्विक वेग होत हो यानि किदर किदर तो उसके लिए से क्या करते हैं मि Judith कोरिक्स प्राप्त कर लेते हैं जहिए辗ा जुमित लिए रूप में अनल तशुष में डीटी के लिए ताद्शनिक वेग नियमने प्रकार से व्यक्त किया जाता है अब देखे बच्चों क्या है अगर गणीती रूप में हम इसे व्यक्त करें तो कैसे करेंगे देखिए आर एवरेज बराबर माइनस डेल डेल आर अपॉन डेल टी ठीक है बराबर हो जाएगा डे से दिखाया जाता है आर की नीचे आई एन एस टी तो देखिए क्या हो जाएगा ताद्शनिक वेग बराबर हो जाएगा माइनस डी आर अपॉन डीटी यह मिसको ऐसे भी बोल सकते हैं डीप अपॉन डीटी ठीक है आगे देखिए ताद्शनिक वेग को अभी कारा के वं उ सान्दम की कह सकते हैं सद्द्शक्ट पर और इसथा प्रशनिक वेग को बिखाया उसे भी को ग्याद कर सकते हैं नतुम तब शिव्ण बराबर होता है तोattend समझ लेते है कि हम कैसे निकालें हैं निजए चुब देखिए यह ग्राफ है सबसे पहले हमने ग्राफ लिया आ वो लिया ए समय और उत्पादों की सांधता के वीच में एक अबकितुएंग क्या किती है क्वप्रश हम लोगों निकाल लिया थो बता रहा है धी Kai और यह बता रहे है dt को ठीके तो हमारा क्या हो जाएगा ताचनिक जो हमारा वेग है ताचनिक बराबर हो जाएगा नाल है ताचनिक बराबर हो जाएगा माइनस ड्यार एक बराबर माइनस धाल के लिया तो देखा अप लोगों ने किया क्या जए अभीकार को की सांधता नूसिं का जो ताप था उस वक्र पे उस ग्राफ पे किस पर श्रेखा कीच कर हम लोगों ने ढाल ग्याद कर लिया और ठीक है और उस दाल से हम लोगों भे उसका ही होती है सांधृता समय इंवर्स अब देखो जभी सांदृता को मोल पर लिटर में मोल लिडर इंवर्स में लिया जाए ली जाए सांदृता तता समय सेकंड में लिया जाए तो वेग की कैर जाएगी मॉल लिटर इन्वर्स सेकंड इन्वर्स यह इसको ऐसे भी बहुत सकते हैं मॉल पर Лिटर पर सेकंड तो देखें बक्तों आगे से समझ लेते हैं कि कि इसी भी अभी क्रिया के लिए हम वेक कैसे निकालेंगे देखिये कोई अभी क्रिया है जिसमें और भी अभी कारक है जो C अभीक्रिया का वेग क्या होता है अभीक्रिया का वेग बराबर माइनस डी अपॉन डी टी या हम ऐसे भी बोल सकते हैं अभीक्रिया का वेग बराबर डी सी अपॉन डी टी या हम ऐसे भी बोल सकते हैं अभीक्रिया का वेग बराबर डी डी अपॉन डी टी कहने का मतलब है हम इन चारों में से किसी भी तरीके से अभीक्रिया का वेग निकाल सकते हैं कहने का मतलब है इन चारों में से अगर हमें किसी के भी सांधरता दी हुई है या सांधरता में परिवर्तन दिया हुआ है और समय में परिवर्तन दिया हुआ है किसी का भी या तो A B इन दोनों में से किसी का तो हम क्या कर सकते हैं अब विक्रिया के वेग को ग्याद कर सकते हैं क्लियर है चलिए अब विक्रिया और देख लेते हैं दिए एक अब विक्रिया यह है M1 A plus M2 B इससे बन रहा है N1 C plus N2 D ठीके देखिए बच्चो M1 M2 N1 N2 क्या है यह इस्टाइक़मीट्री गुनांग है तिक अब देखें यहां पर यह तो M1 D A upon D T यहां बहुत हैं सकते हैं वेग को minus one upon M to DB upon DT यहां estadical सकते हैं one upon M1 DC upon DT यहां वेग को यह भी सकते हैं वन upon 2D D upon D T क्लियर है यानि हम इन चारों में से किसी भी तरीके से अभीक्रिया के वेग को ग्याद कर सकते हैं आगे देखिए अभीक्रिया वेग ग्याद करते समय संतुलित अभीक्रिया के स्टाइको मीट्री गुणांग का भाग दिया जाता है देखे बच्चों क्या किया जाता है किसी भी अभीक्रिया के वेग को ग्याद करने के लिए जो इस्ट्राइक को मीटरी गुणान के उनका क्या देते हैं भाग देते हैं क्लिär रहें आई बहां समझ में तो देखे बच्चों आज हमने रासाइमिक बल्गति की कर परीचे पड़ा कि रासाइनिक बल्गति की है क्या और क्या उसका अध्यन किया जिरूरी है साथी साथ हम लोगों ने अभी क्रिया के वेग के बारे में पढ़ा और यह देखा कि किस तरीके से हम अभी कार को या उत्पादों की सांद्रता और समय के बीच में ग्राफ बनाकर और ताठ्षनिक वेग को ग्याद कर सकते हैं क्लियर है यह आपको समझ में आया होगा आज का टॉपिक अब इससे आगे के जो टॉपिक है वह हम लोग हमारे अगले वीडियो में पढ़ेंगे धन्यवाद